सर आपने बताया था कि जब तक आपकी लाइफ में सब एक आप लेवल से ऊपर नहीं आ गए हो, आपकी बेसिक जो नीड्स है वो सब पूरी नहीं हो गई है, तब तक आपको इसके बारे में नहीं सोचना चाहिए कि तब तक आप स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी वाले पाथ पे तब तक आप नहीं सोच सकते कि जब तक आपकी बेसिक जो सब आप एक मॉडरेट लेवल पे आ चुके हैं। तो अगर हमको इसमें इंटरेस्ट है तो हम दोनों को साथ लेकर कैसे चले?
मतलब आपका क्वेश्चन क्या ये है कि अगर अभी हम लाइफ में स्टेबल नहीं भी हुए हैं, फाइनेंशियल सिक्योरिटी हमारे पास नहीं भी है, अभी हम फाइनेंशियली भी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो भी स्पिरिचुअलिटी को साथ लेकर के कैसे चलें? Is that your question?
Yes.
तो आपका ये जो क्वेश्चन है उसमें इम्प्लाइड है कि कहीं ना कहीं आपका ये अजम्पशन है कि अगर आप स्पिरिचुअल पाथ पे चलेंगे तो आपकी लाइफ बेटर हो जाएगी, तो हो सकता है कि आपको कुछ ऐसी क्लैरिटी मिलेगी अपनी लाइफ में या आपका माइंड स्टेबल हो जाएगा जिसकी वजह से आप अपने काम पे ज़्यादा अच्छे से फोकस कर पाएंगे। ऐसा कुछ आप सोच रहे हैं।
Yes sir.
What you need to understand is कि स्पिरिचुअल पाथ पे चलने का मतलब होता है SELF ENQUIRY, यानी खुद से ये सवाल पूछना, किसी और से नहीं, खुद से, who am आई? अभी क्वेश्चन सुनने में बड़ा बेसिक सा लगेगा आप लोगों को, आप कहोगे हाँ ठीक है, who am I, but इस क्वेश्चन के साथ ठहरना और इस बात को एक्सेप्ट करना कि मेरे पास में इसका जवाब नहीं है, और एक एक करके चीज़ों को नेगेट करना जो भी आप खुद को समझते हो, फिर धीरे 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 लेयर्स हटती हैं, फिर जाकर के एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पर जाकर के जो सच होता है, जो आपका सत्य होता है, वो आपके सामने होता है। बट जब तक ये नहीं होता है तब तक एक स्ट्रगलिंग फेज चलता है। मतलब कि ये कोई खेल नहीं है self inquiry. It requires hell lot of energy, hell lot of intelligence, hell lot of attention, one pointed focus. मतलब साइलेंटली आपको बैठ करके अपने थॉट्स को देखना होता है और समझना होता है कि what is the origin of thought, because this thought is not different from thinker. मतलब थॉट में और थिंकर में क्या फर्क है और थिंकिंग क्या होती है। जब थॉट एक के बाद एक आते हैं उसको थिंकिंग बोलते हैं। And is thinking and thought different from thinker? What is thinker? अभी हम ये सोचते हैं कि I am the thinker who is thinking. तो ये ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं, जब आप इसको एक्चुअल में पूछने लग जाते हो तो you become like a scientist. अब आप किसी भी फील्ड के साइंटिस्ट हो, किसी पर्टिकुलर फील्ड में स्टडी कर रहे हो, रिसर्च कर रहे हो, क्या ऐसा हो सकता है कि आप साथ साथ में कुछ और भी कर रहे हो, पचास चीजें और रिसर्च भी कर रहे हो? क्या कर पाओगे ढंग से? या वन पॉइंटेड फोकस चाहिए अगर एक्चुअल में आप कुछ कमाल का डिस्कवर करना चाहते हो तो? हाँ, अगर अपनी जॉब कर रहे हो तो बात अलग है। जॉब मतलब कि जितना काम कहा गया है बस उतना काम करना है। लेकिन आप अगर एक एक्चुअल में एक ऐसे साइंटिस्ट हो जो कुछ ऐसा डिस्कवर करना चाहते हो जो हो तो सही वहां पर, लेकिन आज से पहले कभी किसी ने देखा ना हो, ध्यान से समझना, जो एक बाहर की दुनिया का साइंटिस्ट है और अंदर की दुनिया का साइंटिस्ट है, उसमें क्या फ़र्क होता है? बाहर की दुनिया का साइंटिस्ट ऑब्जर्व करता है, कुछ क्रिएट नहीं करता है, ऑब्जर्व करता है जो यूनिवर्स है उसको, उसके जो लॉज हैं उसको, और उसमें कुछ ऐसा देख लेता है जो था तो सही पिछले हजारों सालों से, लेकिन किसी ने देखा नहीं था। ऐसे ही अंदर की दुनिया का जो साइंटिस्ट होता है, जिसको रियल स्पिरिचुअलिटी बोलते हैं, जिसका जो ग्राउंड है वो सेल्फ इंक्वायरी है, यानी इस क्वेश्चन के साथ ठहरना कि हु एम आई, उसके लिए वन पॉइंटेड फोकस चाहिए। एक ऐसा माइंड चाहिए जो क्लियरली चीज़ों को देख सके, जो डिल्यूटेड ना हो, जो फालतू की चीज़ों में उलझा हुआ ना हो, जिसको कुछ चाहिए ना हो। क्योंकि अगर आप ये इंक्वायरी कर रहे हो ये सोच करके कि ये करके मेरा माइंड पीसफुल हो जाएगा, फिर मैं फाइनेंशियली बहुत पैसा कमा लूंगी या अपनी जॉब में बेटर कर लूंगी या अपनी लाइफ में कुछ बेटर कर लूंगी, तो गड़बड़ हो गई है। क्योंकि इस इंक्वायरी से कुछ सालों तक अगर आप एक्चुअल में इंक्वायरी करने लग गए तो, तो आपकी लाइफ बेटर नहीं होने वाली है, खराब होने वाली है। क्योंकि कोई भी हम काम करते हैं तो शुरू में एफर्ट लगता है, स्ट्रगल होती है, माइंड के ऊपर भी प्रेशर आता है, बर्डन आता है, लाइफ में कुछ चेंजेस करने होते हैं, एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना होता है अपने आसपास में which is conducive to this thought process, जहां पर कि आप आराम से पीसफुली बैठ करके ये इंक्वायरी कर सको। तो सबसे पहले तो इस इल्यूजन से बाहर आ जाओ कि स्पिरिचुअल पाथ पे चलने से हमारी लाइफ बेटर होती है, जो रियल स्पिरिचुअलिटी है। हाँ, वो जो आपको बेची जा रही है उसके बारे में मैं बात नहीं कर रहा। स्पिरिचुअलिटी के नाम पे क्या है कि ये मेडिटेशन कर लो तो आपकी लाइफ बेटर हो जाएगी, उसमें स्पिरिचुअलिटी वर्ड को घुसाने की ज़रूरत नहीं है। सीधा ही बोलो ना, मेडिटेशन कर लो, मतलब क्या आंख बंद करके कोई म्यूजिक लगा लो या अपनी ब्रेथ को देखते रहो, तो करते रहो ये सब, उससे क्या होता है? स्पिरिचुअल इंक्वायरी मतलब स्पिरिट, आत्मा। आत्मा मतलब कोई भूत प्रेत नहीं, मैं। तो आत्मा में और परमात्मा में क्या फर्क है, ये समझना स्पिरिचुअलिटी। अब ये कोई छोटी इंक्वायरी तो नहीं है ना। इस दुनिया में छोटे मोटे काम करने होते हैं हमको, उसी में हम उलझ करके रह जाते हैं। सोच के देखो, एक ऐसा इंसान जो इस दुनिया में इतने बुरे तरीके से उलझ गया है कि छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस नहीं निकाल पा रहा है। मान लो एक छोटा सा बिजनेस है जिसको वो क्रैक नहीं कर पा रहा है, तो क्या वो इस क्वेश्चन को क्रैक कर लेगा, हु एम आई, जहां पे कोई सपोर्ट सिस्टम नाम की चीज ही नहीं है। मतलब अगर आप अपना एक बिजनेस बिल्ड करना चाहते हो, मान लो ऑनलाइन, तो कितना बड़ा सपोर्ट सिस्टम है। यूट्यूब पे जाओ, एक नहीं लाखों वीडियोस मिलेंगी, बट आप जानना चाहते हो आप कौन हो, कौन हेल्प करेगा आपको।
कोई नहीं। आप अकेले हो इस बात पे। इसलिए मैं ये कहता हूं बहुत सोच समझ करके कि पहले अपनी लाइफ को स्टेबल कर लो। जब एक लेवल पर जा करके लाइफ कंफर्टेबल हो जाए, जब आपको अपने सर्वाइवल की टेंशन ना हो, जब एक बेसिक लेवल पे लाइफ ठीक ठाक चल रही हो, at the level of your health, at the level of wealth, at the level of relationships, जब इस लेवल पे एक बेसिक स्टेबिलिटी आ गई है और आपका जो माइंड है वो अननेसेसरी इन सब चीज़ों में ऑक्यूपाइड नहीं है, आपके अंदर कोई बहुत बड़ा डिजायर या फियर नहीं है, तभी तो आप इस सेल्फ इंक्वायरी पे ध्यान दे पाओगे। मतलब इमेजिन करो यहाँ पर ऊपर से आप लोगों के ऊपर गले के ऊपर तलवार लटका दी जाए और कहा जाए कि हाँ अब इस सेल्फ इंक्वायरी को करो, हु एम आई। अब आपका ध्यान कहाँ है? तलवार पर है। तो पैसे की कमी होना वो तलवार नहीं है तो और क्या है? महीना खत्म होते ही घर का रेंट देना है, ये तलवार लटक रही है आपके गले पे, ईएमआई देनी है गाड़ी की, घर की, ये तलवार लटकी हुई है। तो पहले उस तलवार से तो फ्री हो जाओ, बाद में देखना ना हु एम आई। क्योंकि हो सकता है कि जब आप इस पाथ पे चलो तो कुछ टाइम के लिए आपकी लाइफ बेटर नहीं होगी, खराब होगी। It's an unknown path, uncharted territory, डर लगेगा वहां पर चलने में। एक ऐसा क्वेश्चन है जिसका जवाब आपको कोई नहीं देने वाला है और कोई आपको ये बताने नहीं वाला है, कोई सर्टिफिकेट, कोई डिप्लोमा, कोई डिग्री नहीं देने वाला है कि हाँ यू आर क्वालिफाइड, कि आप आत्मज्ञानी हो, यू आर सेल्फ रियलाइज्ड। हमें हर चीज़ में तो एक वैलिडेशन चाहिए होती है। अब ये हमारा लेवल क्या है एक्चुअल में लाइफ में कि सोशल मीडिया पे भी हमें वैलिडेशन चाहिए कि हमारी फ़ोटो को किसी ने लाइक किया या नहीं किया। ये हमारा एक्चुअल में लेवल है। और हम क्या बात कर रहे हैं सेल्फ इंक्वायरी की। Does that make any sense? इस पाथ पे आकर के भी आप वैलिडेशन सीख करोगे किसकी? अपने सो कॉल्ड गुरु की। उससे जाकर के पूछोगे गुरु जी बताओ ना मैं ठीक रास्ते पे हूं ना? आपको कैसे पता वो गुरु गुरु घंटाल नहीं है? वो गुरु ठीक रास्ते पे है भी या नहीं, अव्वल तो वो आपको नहीं पता, दूसरा उसको खुद को नहीं पता। तो इस पे तो एक ऐसा माइंड चाहिए जो पूरी तरह से डिजायर से और फियर से फ्री हो चुका हो, उसके लिए इस दुनिया में करने लायक कुछ ना बचा हो, जो भी करने लायक है एक लेवल तक वो वो कर चुका हो। अब वो क्या लायक है और क्या नालायक है? सक्सेस के पीछे भागना नालायक है, अपनी लाइफ को कंफर्टेबल बनाना लायक है। कंफर्टेबल लाइफ तो सबको चाहिए ना, चाहे इंसान हो चाहे जानवर हो। तो यही करने लायक है, अपनी लाइफ को एक बेसिक लेवल पे कंफर्टेबल बना लो। जब कंफर्टेबल हो गई, अब फ्री हो गए ना, अब फालतू की चीज़ों में दिमाग जाने वाला है। इससे अच्छा है ढंग की जगह पे दिमाग लगाओ। वो ढंग की जगह क्या है? ये स्पिरिचुअल इंक्वायरी है। वो भी अगर आपके अंदर से आ रहा है तो, मेरे कहने से नहीं, किसी और के कहने से नहीं। नहीं आए तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे आप जानो चाहे ना जानो, आप में और वो इंसान जो जानता है उसमें कोई फर्क नहीं है। ये बात आपको वो इंसान बोल सकता है जिसको आपसे कुछ चाहिए ना हो। मतलब एक ऐसे इंसान में जो खुद को जानता है और एक ऐसे इंसान में जो खुद को नहीं जानता है, कोई फ़र्क नहीं है। अगर उस इंसान को ये गलतफहमी है कि फ़र्क है तो वो बेवकूफ़ है, उसे खुद ही नहीं पता है। तो इसका मतलब वो इंसान खुद कहीं पे अटका हुआ है और उसके चक्कर में आप भी अटकने वाले हो। I hope आपके क्वेश्चन का आंसर मिला आपको। कोई डाउट है इससे रिलेटेड तो पूछ सकते हो।
सर, आपने अपने एक सेशन में कहा था कि आत्मा ऊर्जा का बताया था, मतलब जो एनर्जी है वो सब में एक है, कॉन्शियसनेस के बारे में आपने बताया था। तो वो अगर हम कभी इस पाथ पे मतलब जाते हैं तो इस बात को हम वेरीफाई कैसे कर सकते हैं, मतलब कि इट इज़ वन बोलने के लिए तो समझ में आता है कि हाँ इट इज़ वन.
आप ये छोड़ो कि आत्मा एक है या नहीं है, आप मुझे ये बताओ कि इस पूरे यूनिवर्स में कुछ भी किसी भी और चीज़ से या किसी भी और इंसान से अलग कैसे है? क्या ये जो मैं अभी कॉफ़ी पी रहा हूँ ये मुझसे अलग है?
फॉर्म अलग है, दिखता तो अलग है।
नहीं, अलग तो अभी तक है ना, जब तक इस ग्लास में है। अब मैंने ये पी ली।
Yes.
तो कॉफ़ी भी आपकी हो।
नहीं नहीं, कॉफ़ी मैं नहीं हूँ, कॉफ़ी कॉफ़ी है, कॉफ़ी भी आप ही है।
नहीं, अब आप में चली गई तो वो एक ही हो गई ना।
अच्छा, मुझमें चली गई तो एक हो गई, जब तक बाहर थी तब तक अलग थी, क्या ये कहना चाह रहे हो?
I don't know.
Sir बीच में स्पेस है।
ये बाउंड्री कहाँ है? आप कह रहे हो बीच में स्पेस है, लो स्पेस हट गई, स्पेस कम हो गई, स्पेस ज्यादा हो गई। What do you mean by that? ये छोड़ो कि एक है या नहीं है, आप मुझे ये दिखा दो इस पूरे यूनिवर्स में कुछ भी किसी भी चीज से या किसी भी इंसान से अलग कैसे है? दिखने के लेवल पे अलग है, एक्चुअल में अलग कहाँ है? सब्सटेंस के लेवल पे। वही तो पांच तत्वों का सब कुछ बना है, धरती, जल, अग्नि, वायु, आकाश, उसमें अलग कहाँ है? Are you different from the universe? Is universe different from you? Can you exist without the universe? Can this universe exist without you? आप कह तो रहे हो नहीं, लेकिन अंदर से ऐसा मानते नहीं हो। क्या बोलते हो कि अगर मैं मर भी गया या मर भी गई तो यूनिवर्स तो चलता रहेगा ना सर। मतलब अगर आप चले गए तो यूनिवर्स चलता रहेगा, यूनिवर्स चला गया तो आप नहीं चलते रहोगे। तो अब आप क्या कहोगे, एक मैं हूं, एक यूनिवर्स है। अब अगला क्वेश्चन ये होगा, आप हो क्या? If you saying I am this body तो this is universe. If you saying I am consciousness, तो without consciousness, without awareness, where is the existence of this universe?
अब आप कहाँ जा करके अटकोगे? आप कहोगे सर यहाँ तक भी समझ आ गया, बट मेरी कॉन्शियसनेस तो तब तक है जब तक कि मैं जिंदा हूँ, मेरे मरने के बाद मेरी कॉन्शियसनेस कहाँ गई? तो अब गलतफहमी क्या है? सेम जैसे बॉडी के लेवल पे है कि मैं ये हूँ, तू वो है, यूनिवर्स वो है, भगवान वो है, सब अलग अलग है। ऐसे ही सोल के लेवल पे भी कंफ्यूजन क्या है कि जैसे जूते में अलग अलग सोल होते हैं, हम सबके जूतों में अलग अलग सोल है, ऐसे ही हमारी सबकी बॉडी में अलग अलग सोल है, अलग अलग आत्माएँ हैं। अच्छा, कैसी होती है आत्मा? वो देखी हमने मूवी में ना, वो जब मर जाते हैं ना वहाँ पे, वो डेथ बेड पे हॉस्पिटल में होते हैं तो वो ऐसे निकलती है और वो दिखती है सर, कई कैमरास में कैप्चर हुई है। तो इस तरह के काफ़ी सारे मिसकंसेप्शंस हैं जो हम सबके अंदर हैं। तो एक एक करके उसको नेगेट किया जाता है, इसको नेति नेति बोलते हैं। यानी जो भी आप मानते हो उसको क्वेश्चन करो, वहाँ से शुरू करो। एक ऐसा क्वेश्चन मत पूछो जो आपको और फंसा दे। ये क्वेश्चन मत पूछो कि सब कुछ एक कैसे है, ये छोड़ो। आप ये बताओ अभी आप क्या मानते हो, सब कुछ अलग अलग है? यहाँ से शुरू करो, समझाओ मुझे अलग कैसे है। इसमें जो पानी है और किसी नदी में पानी है, समुद्र में पानी है, क्या वो अलग अलग है? पानी तो पानी है, तो अलग क्या होता है? अलग आपके थॉट के लेवल पे हो सकता है, क्या एक्चुअल में अलग है? अगर एक्चुअल में एक नदी में से हमने दो गिलास पानी निकाला और अलग अलग रख दिया, तो क्या अब ये तीन हो गए? एक ये ब्लैक ग्लास का पानी, एक ये वाइट ग्लास का पानी, एक नदी का पानी और एक समुद्र का पानी, और हमने सबको अलग अलग नाम दे दिया। हम कह रहे हैं ये उससे अलग है, और यहाँ तक होता तो फिर भी ठीक था। अभी ब्लैक ग्लास वाला पानी जो वाइट ग्लास वाला पानी है उससे आपस में लड़ रहा है, तो ये फनी है, हंसो, इसमें कुछ सीरियस होने वाली चीज़ नहीं है। जैसे जैसे आप SELF ENQUIRY के पाथ पे आगे बढ़ते हो तो आपको हँसी आती है इस दुनिया को देख करके, जो भी कुछ हो रहा है उसको देख करके। इसमें सीरियस होने वाला कुछ नहीं है। ये दुनिया जैसी थी वैसी ही है और वैसी ही रहने वाली है, कुछ नहीं बदलने वाला है। आपकी लाइफ जैसी थी वैसी ही रहने वाली है। कल भी सुख दुख थे, कल भी सुख दुख रहने वाले हैं।
सुख और दुख क्या है? जैसे अब अगर है ना मतलब जैसे मुझे अगर पैसा मिल रहा है, अगर वो पैसा मेरे इनसे आ रहा है तो मेरे लिए तो सुख है, इनके लिए दुख है, लेकिन वो सुख दुख भी तो एक ही है अगर देखा जाए तो प्रैक्टिकली। जैसे अब आपने बताया कंफर्टेबल लाइफ, ठीक है, अब वो कंफर्टेबल लाइफ इनके लिए अलग हो सकती है, मेरे लिए अलग हो सकती है, लेकिन जब है ना हम जैसे अभी जिस स्टेज पे जब हम उस कंफर्टेबल लाइफ के बारे में सोचते हैं, जैसे मुझे लगता है कि अगर मैं एक लाख रुपए पर मंथ अर्न कर लूँगा तो मैं कंफर्टेबल लाइफ जी सकता हूँ, लेकिन वो कंफर्टेबल तो कभी हम होंगे ही नहीं, क्योंकि जब वो हमारे पास आ जाते हैं तो फिर हम देखते हैं और ठीक है, मतलब वो जो माइंड है इसी को तो हम कंट्रोल करने के लिए स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल पाथ पर जा रहे हैं कि पर लेकिन उस स्पिरिचुअल पाथ पर जाने के लिए हमें कंफर्टेबल लाइफ चाहिए। मतलब दोनों कॉन्ट्राडिक्ट है कि कंफर्टेबल लाइफ तो हमारी कभी हो ही नहीं सकती, क्योंकि जैसे हमारा दिमाग है वो सोचता नहीं अभी कंफर्टेबल नहीं, अभी हम वन बी एच के में रह रहे हैं, हमें टू बी एच के चाहिए, फिर जब हम टू बी एच के जाएगा नहीं नहीं ये कंफर्टेबल नहीं, गैस आते थ्री बी एच के आ जाएगा।
तो उस स्पिरिचुअल पाथ पे जाने के लिए हमें कंफर्टेबल लाइफ, पहले तो हम आपने कहा कि मतलब एक ऐसी लाइफ चाहिए जिसमें हम अब हमें कुछ नहीं चाहिए हो कि हम मतलब इस दुनियादारी से ऊपर उठ चुके हों, तो वो तो हम कभी कर ही नहीं पाएंगे।
देखो, वो करने के लिए आपको पैसा नहीं चाहिए, आपको इंटेलिजेंस चाहिए। इस गलतफहमी से बाहर आ जाओ कि उसके लिए बहुत पैसा चाहिए। ऐसे बहुत लोगों को मैं जानता हूँ जिनके पास बहुत पैसा है, लेकिन बहुत टेंशन में है, क्योंकि उनके ऊपर बहुत कर्जा है या उनके खर्चे बहुत ज़्यादा हैं। अमीर वो जिसकी कमाई ज़्यादा, खर्चे कम। अब ज़्यादा की क्या डेफिनेशन है? ज़्यादा पचास हज़ार रुपये भी हो सकता है। ऐसे लोगों को जा करके देखो, कुछ ऐसी जगहें हैं जो स्वर्ग से कम नहीं है, जो इस धरती पे जैसे स्वर्ग अगर कहेंगे ना, वैसी कुछ जगहें हैं, पहाड़ों पे, यहाँ पे, वहाँ पे, कमाल की जगह है। वहाँ पे कुछ लोग रह रहे हैं, कम कमा रहे हैं, खाने पीने की टेंशन नहीं है, घर में ही आगे खेती बाड़ी का इंतज़ाम है, कुछ गाय भैंसे हैं, तो बढ़िया लाइफ जी रहे हैं। उनके ऊपर कोई कर्जा नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, जितने उनके खर्चे हैं उससे ज़्यादा उनकी कमाई है, खर्चे कंट्रोल में हैं।
और हमसे अच्छी लाइफ जी रहे हैं, साफ हवा, साफ पानी, साफ खाना।
और ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है जिसको हमको सबको समझना है। ये जो हम बातें करते हैं ना SELF ENQUIRY, मैंने क्या कहा था थोड़ी देर पहले, उसके लिए आपको एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट चाहिए। मतलब एक ऐसी बॉडी चाहिए, एक ऐसा माइंड चाहिए जो रिलैक्स्ड हो, तभी तो आप ये इंक्वायरी कर सकते हो। तो आप अपने आप से पूछो, जिस रेस में आप भाग रहे हो वहां पर क्या आप और रिलैक्स हो रहे हो या कुछ ऐसा स्ट्रेस आपके ऊपर क्रिएट हो रहा है जिसके बारे में आपको पता तक नहीं है। मतलब आप इतना तक नहीं देख पा रहे हो कि आप अभी जिस जगह पे रह रहे हो, जस्ट एज एन एग्जाम्पल मान लेते हैं किसी बड़ी सिटी में आप रह रहे हो, वो सिटी वर्ल्ड की सबसे खराब सिटी है in terms of pollution, in terms of traffic, in terms of congestion, in terms of density of population. और वहां पर बैठ करके आप ये सोच रहे हो मैं SELF ENQUIRY करूंगा, SELF ENQUIRY करूंगी। अरे आपको खुद ही नहीं पता है कि आपके ऊपर कितने तरह के प्रेशर हैं आपकी बॉडी माइंड के ऊपर। तो आपने जो बोला उसमें दो एस्पेक्ट्स हैं। एक आपने बोला सुख दुख के बारे में, एक आपने बोला कि ऐसा तो कभी होगा ही नहीं कि एक ऐसा पॉइंट आएगा जहां पर जा करके हम कहेंगे कि हाँ इतना बहुत है। दोनों पॉइंट को आराम से समझते हैं। पहला पॉइंट सुख दुख। अभी जब हम ये बात कर रहे थे तो आपने इसका क्या मतलब निकाला कि सब कुछ एक ही तो है। देखो यहीं पे गड़बड़ हो जाती है, because ये जो SELF ENQUIRY वाला पाथ है इस पे बड़े आराम से स्टेप बाय स्टेप समझना होता है। तो इसका मतलब सुख दुख भी एक ही है, मेरा सुख इनका दुख, कुछ भी इसका मतलब बना दिया खिचड़ी बना करके, और आपने क्या समझा कि इनका पैसा गया तो इनके लिए दुख, मेरे पास में पैसा आया तो मेरे लिए सुख। इसका उल्टा भी हो गया ना कि आपका पैसा गया तो आपके लिए दुख और मेरे पास आया तो मेरे लिए सुख, और आप कह रहे हो सुख दुख एक है, तो निकालो पैसे कितने हैं आपके पास में।
कितना है आपके बैंक अकाउंट में? आजकल तो ट्रांसफर हो जाता है ना ऑनलाइन, करो ट्रांसफर। अभी तो आपने कहा एक ही है, मैंने तो नहीं कहा एक ही है, मैंने तो क्या कहा कि मुझे ये बता दो अलग कैसे है। इसीलिए जो पास्ट में ऋषि मुनि हुए, उन्होंने बड़ी समझदारी से एक वर्ड यूज किया सत्य के लिए, अद्वैत। उन्होंने क्या कहा? दो नहीं है। उन्होंने ये नहीं कहा कि एक है, उन्होंने क्या कहा? दो नहीं है, बस इतना ही कहा है। अब अगर आप इसका मतलब निकाल लो कि सब कुछ एक ही है और किसी जंगल में चले जाओ और कहो कि जो शेर मुझे खा रहा है, मैं और वो एक ही है, मैं चाहे उसके पेट के बाहर हूं चाहे अंदर हूं, एक ही है। तो एक नहीं है बॉस, एक है at the level of living your day to day life, existing in this world. उस लेवल पे there is a fight for survival in humans as well as animals. देख लो ना आंख खोल करके, लड़ाई हो रही है चारों तरफ। ये इस यूनिवर्स की सच्चाई है। तो इस यूनिवर्स में ऐसे ही एक्ट करना पड़ेगा। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट इस यूनिवर्स का लॉ है, तो उस लॉ को समझ करके उसके हिसाब से एक्ट करना पड़ेगा। अदरवाइज ये दुनिया अपनी भूख मिटाने के लिए आपको खा जाएगी बेच करके। तो पहला तो पॉइंट ये आ गया कि at the level of action कुछ भी एक नहीं है, but at the level of existence कोई सेपरेशन नहीं है। दिखने में अलग-अलग है, उसके एट्रीब्यूट्स अलग-अलग है। जैसे खाना जब हम खाते हैं तो उसमें एक अलग तरह की खुशबू आती है, जब खाना बाहर निकलता है तो उसमें अलग तरह की बदबू आती है। तो एक कहाँ है? समझे? तो कुछ भी एक नहीं है, सब अलग-अलग है। किस लेवल पे? अपीयरेंस के लेवल पे, उसके एट्रीब्यूट्स के लेवल पे, उसकी क्वालिटीज के लेवल पे, उसकी यूटिलिटीज के लेवल पे, एक्शन के लेवल पे, एक्शन की वजह से जो रिएक्शन होता है उसके लेवल पे, कॉज एंड इफेक्ट के लेवल पे, हर लेवल पे इस यूनिवर्स में डाइवर्सिटी है। बट उस डाइवर्सिटी के पीछे एक अंडरलाइंग यूनिटी है। It's like two sides of the same coin. आप एक को पकड़ना चाहते हो, इसीलिए मैंने कहा ना कि ये जो पाथ है स्पिरिचुअलिटी का, इसमें you need to have a great deal of intelligence, so much of patience जिसकी कोई हद नहीं है। हमारे अंदर इतना पेशेंस नहीं है। अभी तो आप एक्चुअल में कभी मेरे साथ में पीसफुली बैठोगे तो आपको पता लगेगा कि कितना पेशेंस चाहिए होता है SELF ENQUIRY में। कई कई दिनों तक आपको साइलेंटली सिर्फ बैठ करके ये देखना होता है कि मैं जिसको मैं मैं कहता हूँ वो किस पॉइंट पे पैदा होता है। जैसे आज से I think पाँच साल पहले या छः साल पहले तब मेरे को ये रियलाइजेशन प्रैक्टिकली एक्सपीरियंशियली देखने को मिला I was sitting at a place, I was on a water fast for seven days. Water fast means कि सिर्फ पानी पी रहे हैं। तो पाँचवें या छठे दिन मैं एक जगह पे बैठा हुआ था। पहले तो अवेयरनेस थी कि मैं वहाँ पर बैठा हुआ हूँ। एक फॉरेस्ट टाइप का एरिया था, पास में एक ट्रेन निकल रही थी, तो ट्रेन आ रही थी, जा रही थी। So I was just sitting there. कुछ एक घंटा हो गया, दो घंटे हो गए, तीन घंटे हो गए। उसके बाद में एक ऐसा पॉइंट आया जब ट्रेन की आवाज़ मुझे सुनाई दी। ट्रेन उससे पहले भी जा रही थी बट उसकी आवाज़ नहीं आ रही थी। आवाज़ थी लेकिन आवाज़ नहीं आ रही थी। ऐसा होता है आप लोगों के साथ या नहीं होता है? क्लासरूम में बैठे होते हो लेकिन प्रोफेसर की आवाज़ नहीं आ रही होती। हाँ सर, ये तो होता है, ये तो समझ आ रहा है, ठीक है ना। ये आपने बात करी जिससे हम रिलेट कर पा रहे हैं। तो there was no thought of my existence, there was no me separate from this universe. तो मी का थॉट कब उठा? जब वो आवाज का कांटेक्ट हुआ। बट कान तो पहले भी खुले हुए थे, आवाज तो फिर भी जा रही थी कानों में, फिर भी वो लिसनर पैदा नहीं हो रहा था दो घंटे तक। तो एकदम से वो लिसनर कैसे पैदा हो गया? तो जैसे ही वो साउंड को थॉट के लेवल पे, यानी ब्रेन के लेवल पे, मैंने, मैंने किसने मतलब थॉट ने, थॉट मतलब क्या? Name given to a thing, उसको रिकॉग्नाइज किया, उसको आइडेंटिफाई किया, तो एक लिसनर पैदा हो गया। Listener of that sound which is not different from that sound. ये दोनों साथ साथ पैदा होते हैं और साथ साथ मरते हैं। फिर जब वो ट्रेन चली गई तो साउंड चली गई, फिर उसका थॉट पैदा हुआ, thought which is linked to memory of that sound. तो एक होती है साउंड, एक होती है उसकी मेमोरी। जैसी उसकी मेमोरी एक्टिवेट हुई, मेमोरी ऑफ द साउंड, तो एक थिंकर पैदा हो गया है। लिसनर कहाँ गया? जब साउंड है ही नहीं तो लिसनर कहाँ है? दोनों में फर्क देख पाए? जब तक वो साउंड थी तब तक there was a listener which is an illusion, which is an error. There was sound but in reality there was no listener, क्योंकि दोनों साथ में जुड़े हुए हैं। आया कुछ समझ में?
रियलाइजेशन होने के बाद सर क्या वो चीज़ हमेशा के लिए ठहर जाती है वो अंडरस्टैंडिंग या फिर वो आती जाती रहती है? बट वो अंडरस्टैंडिंग वो समझ that stays.
आप उसको रोक करके क्यों रखना चाहते हो? उसके पीछे क्या रीजन है?
सर मतलब कोशिश नहीं है, मैं बस यही जानना चाह रहा हूँ कि वो चीज़, वो अंडरस्टैंडिंग जो समझ जिसकी आप बात करते हैं और सब करते हैं, तो वो समझ हमेशा बैक ऑफ द माइंड रहती है।
समझ किसी भी चीज की हो, कोई भी हो, अगर वो ना समझी है, यानी आपको लग रहा है कि आपको समझ आ गया है, लेकिन उस समझ का कोई ग्राउंड नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है, उसकी कोई रियलिटी नहीं है, तो समझ बदलती रहती है।
बट अगर कुछ ऐसा समझ आ गया है which is based upon reality, for example gravity, इसकी समझ बदल सकती है कभी। फॉर एग्जाम्पल आपको कुछ समझ आ गया है साइंटिफिकली, आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हो, आपको ये समझ आ गया seventy percent of our body is made up of water, just like this planet. इसको बदलने का क्या तरीका है? चाहो भी तो बदल सकते हो, क्योंकि ये सच है ना। इसलिए मैंने कहा ना कि इस पाथ पे चलने के लिए जो जैसा होता है उसको आपको वैसा ही देख लेना होता है, ना उससे ज्यादा ना उससे कम। तो फिर आपकी जो समझ है वो बदलती रहती है कई सालों तक, तब तक जब तक कि उसमें क्वेश्चनिंग की गुंजाइश होती है। फिर आप क्वेश्चन पूछते हो, फिर एक लेयर और हटती है, फिर जो समझ आया था वो बदल जाता है, फिर आपको समझ आता है कि ये जो मेरी समझ थी वो सच नहीं थी, वो झूठ थी। फिर और आगे जाते हो, फिर और आगे, फिर और आगे, फिर और आगे, फिर एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पे जा करके समझने को कुछ है ही नहीं, जो जैसा है सो है। अब क्या करोगे? मतलब आप चाहो भी तो उसको बदल नहीं सकते। For example shining sun in the sky in broad day light, अब उसके बारे में आप कुछ भी समझते रहो, उससे क्या फर्क पड़ता है? वो तो वही है ना, शाइन कर रहा है सबके लिए, सबके सामने, it's evident.
Sir जैसे हर लेवल को हम अनफोल्ड करेंगे हर लेयर पे, तो उस टाइम तो हमारी थिंकिंग यही होगी ना कि ये सबसे बेसिक चीज़ है और हम बिल्कुल पहुंच गए उस जगह पे, तो हमें वैलिडेट कौन करेगा सर वहाँ पे? आप जैसे कह रहे हो कि ये गुरु वगैरह जो होते हैं ज़्यादातर तो हमें उनके पास जाना नहीं चाहिए, अपने आप में हमें डीप थिंकिंग करनी चाहिए, लेकिन हर लेयर को अनफोल्ड करते टाइम हम तो अपने आप को सही मान रहे होंगे और क्या पता हम कहीं गलत जगह ही पहुंच जाए लास्ट में।
इसमें जो आप कह रहे हो कि हर पॉइंट पे आपको ऐसा लगेगा कि I have arrived, कि मुझे तो समझ आ गया है, now I am self realize, I am enlightened. लेकिन एक्चुअल में अगर आप सिंसियर होगे, अब दो तरह के लोग होते हैं यहाँ पर, एक वो जो झूठे होते हैं, उनको कोई एक्सपीरियंस हो गया है, उसको पकड़ करके अपनी ईगो से फ्री होना था, लेकिन अपनी ईगो को और बढ़ा लिया कि तुम सब क्या हो, सेल्फ रियलाइज नहीं हो ना, मैं हूं, मैं एनलाइटेंड हूं, मैं गुरु हूं, तुम सब शिष्य हो। तो क्या हुआ, उनकी ग्रोथ वहीं पर रुक गई, उनके साथ जो लोग जुड़े हैं उनकी भी रुक गई, क्योंकि अब तो उनका मकसद कुछ और ही है, अब तो अपना जो प्रोपेगेंडा है उसको पूरी दुनिया में फैलाना है। बट अगर आप एक सिंसियर सीकर हो, यानी कि आपको इस सबसे कोई मतलब नहीं है कि मुझे इसकी वजह से लोग अच्छा बोलेंगे या बुरा बोलेंगे, तारीफ मिलेगी या बुराई मिलेगी, या किसी को कुछ प्रूव करना है, किसी को कुछ दिखाना है, किसी को कुछ समझाना है, या एनलाइटेंड होकर के मेरी लाइफ तो बहुत अच्छी हो गई, चलो मैं दुनिया की लाइफ बढ़िया बनाऊंगा, दुनिया का ठेका लूंगा। ये ठेकेदार बड़े खतरनाक होते हैं। आज हमारी दुनिया में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं बड़े लेवल की, उसके पीछे की जो जड़ है वो ये ठेकेदार ही हैं, जो एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पीपल का ठेका ले लेते हैं कि अब ये जो मेरी विजडम है, उसको मुझे स्प्रेड करना है पूरी दुनिया में। अच्छा, क्या होगा उससे? तो अगर आप एक सिंसियर सीकर हो तो आप क्या करोगे? आप कहीं पर भी जा करके अटकोगे नहीं, ना किसी एक गुरु के पास में, ना किसी एक किताब से, ना अपने किसी थॉट से, ना अपनी किसी भी अंडरस्टैंडिंग के किसी भी लेवल से। आप क्वेश्चन करते ही चले जाओगे एक रियल साइंटिस्ट की तरह, जब तक कि मैं पूरी तरह से नहीं मिट जाता है या इसका क्लियर जवाब नहीं मिल जाता है कि इस मैं का सच क्या है, जिसको भी मैं मैं बोलता हूं। अब उसके लिए आप क्या करोगे, आप एक पर्टिकुलर स्क्रिप्चर के थ्रू उसको इंटरप्रेट नहीं करोगे, नहीं तो फंस जाओगे। आप जितने भी रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं सबको पढ़ लोगे और आपके अंदर दम होगा ये क्वेश्चन पूछने का, ईगो नहीं होगी कि मैं इस पर्टिकुलर रिलीजन का हूं तो इसमें जो लिखा है वही सच है, बाकी सब झूठ है। ये तो एरोगेंस है। तो आप क्या करोगे, आप सब कुछ ही पढ़ोगे, सबकी बातें सुनोगे, जहां भी कॉन्ट्रडिक्शन नजर आएगी अपने आप से क्वेश्चन पूछोगे, मैं ये मानता हूं जो इस किताब में लिखा है, लेकिन वो किताब कुछ और बोल रही है, तो ये सच है वो सच है। सो आप क्वेश्चन करते ही रहोगे, because आपको कुछ चाहिए ही नहीं है बदले में। डिजायर और फियर से आप पहले ही फ्री हो चुके हो। फियर किस चीज का? लाइफ का एक्चुअल में एंड गोल क्या है? लगाओ दिमाग।
Peace, happiness.
Not peace, not happiness. आपको बहुत पीसफुल लाइफ दे देता हूं, बहुत हैप्पी लाइफ दे देता हूं, but you will be miserable. मतलब कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बोलूं कि आप यहां जहां बैठे हो ना, यहीं बैठे रहो दस दिन तक, खाने पीने की टेंशन नहीं, रहने की टेंशन नहीं, दस दिन छोड़ो, दो दिन में भागने के लिए तड़पोगे। तो पीसफुल कहां से आया?
सेटिस्फैक्शन।
सेटिस्फैक्शन कैसे मिलता है? What do we mean by satisfaction? वो तो कभी एक्चुअल में तो मिलता ही नहीं है। This life is not meant to satisfy you. Can't we see that? We want satisfaction, but क्या एक्चुअल में लाइफ में कभी सेटिस्फैक्शन मिलता है? वो चीजें जो हमको सेटिस्फैक्शन देती है वही हमारी डिससेटिस्फैक्शन का कारण बनती है। जिस इंसान की वजह से आज आपको सुख हो रहा है, उसी इंसान की वजह से दुख होता है। जिसकी वजह से सुख नहीं होता है, उसकी वजह से दुख भी नहीं होता है। तो जिस इंसान से, जिस चीज से आप जुड़े, जिसकी वजह से आपको सेटिस्फैक्शन मिला, खुशी मिली, पीस ऑफ माइंड मिला कुछ देर के लिए, वो ही आपकी डिससेटिस्फैक्शन का या दुख का कारण बनने वाला है या बनने वाली है। ये सत्य है। तो दोनों साथ में पैदा होते हैं, साथ में मरते हैं, अलग-अलग नहीं है ये सुख और दुख। तो एंड गोल सेटिस्फैक्शन नहीं है, खुशी नहीं है, पीस नहीं है, बस एक कंफर्टेबल लाइफ है। इसको पहले अच्छे से समझ लो। जानवरों को भी एक कंफर्टेबल लाइफ चाहिए। एंड गोल एक जानवर की लाइफ का यही है, एंड गोल एक इंसान की लाइफ का भी यही है। आपको अगर चॉइस मिले एक अनकंफर्टेबल लाइफ या एक कंफर्टेबल लाइफ, किसको चुनोगे?
It is choiceless. जानवर को चॉइस मिले तो कंफर्टेबल लाइफ। मतलब ये मान लो एक सिंपल जानवर का एग्जांपल लें, इंसान का एग्जांपल लें। दो घर हैं, एक घर है जहां पर कांटों का बिस्तर है, एक है जहां पे अच्छा सा सॉफ्ट सा बिस्तर है। वो जानवर हो या इंसान हो, कहाँ जा करके सोएगा? सॉफ्ट वाले बिस्तर पे। तो एक कंफर्टेबल लाइफ चाहिए ना। तो यही तो लाइफ का एंड गोल है। बाकी तो सब कॉन्सेप्ट्स हैं, success, name, fame, more money, all those things are just words. Ultimately तो डीप डाउन यही चाहिए।
सर आपने बताया कि स्टार्ट कैसे करना है, साइंटिफिक अप्रोच रखनी है, निगेट करना है चीज़ों को, और आपने बताया कि जब आप वहाँ पर रीच आउट करोगे तो there will be no question to ask, but while you are on the journey कैसे पता लगेगा कि you are on the right track? क्योंकि ऐसे आपने बोला कि लोग एक्सपीरियंसेस में फंस जाते हैं, you know chakra awakening और ये सब चीज़ें, but how do you understand कि you are actually on the right path initially at least?
Right path और रॉन्ग पाथ क्या होता है? जिस दिन आप ऐसे क्वेश्चंस पूछ रहे हो या कुछ ऐसा कर रहे हो जिसकी वजह से आपको लगता है कि आपको कुछ मिलने वाला है, तो आप रॉन्ग पाथ पे हो। मान लो कोई पर्टिकुलर तरह की मेडिटेशन कर रहे हो और उसकी वजह से आपको लगता है कोई ऐसा एक्सपीरियंस हो जाएगा उसके बाद में लाइफ एकदम ही बदल जाएगी, तो आप रॉन्ग पाथ पे हो। सही पाथ क्या है? जिस दिन आपके अंदर एक क्वेश्चन एक्चुअल में उठना शुरू हो जाता है, who am I, who am I, who am I, this is the anchor, इसके अराउंड सब कुछ घूम रहा है, तो आप राइट पाथ पे हो। आपकी सोच शुरू होती है who am आई से, खत्म होती है who am आई पे। बट ऐसे रेयरेस्ट ऑफ रेयर लोग होते हैं दुनिया में। मैंने आज तक ऐसे बहुत कम लोगों को देखा है जिनके अंदर एक्चुअल में ये क्वेश्चन उठ रहा होता है और जो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछते हैं। ज्यादातर क्वेश्चंस नॉन आई से रिलेटेड होते हैं। उनके क्या क्वेश्चंस होते हैं? सर माइंड को पीसफुल कैसे करें, सर हमेशा खुश कैसे रहें, सर रिलेशनशिप्स को कैसे अच्छा करें, सर और पैसा कैसे कमाएं। तो ये सब क्या है? This is got nothing to do with the self. Sir अपनी लाइफ को कैसे बेटर करें? अरे किसकी लाइफ को, पहले ये तो बता, कौन है ये मैं? वो तो कभी कोई पूछता ही नहीं है, इसको तो बचा करके रखते हैं। सर अगर मैं ये करूंगा और ये हो जाएगा तो क्या उसके बाद में मैं एनलाइटेड हो जाऊंगा? कौन सा मैं? कौन है मैं जो कुछ कर रहा है, क्या कर रहा है और क्या करने की जरूरत पड़ रही है और क्यों पड़ रही है? क्या मैं कुछ करता भी है? You are saying no, but it's a very big question to ask. अगर मैं नहीं करता तो कौन करता है? अब किस मैं की बात हो रही है? तो शुरू वहां से करना पड़ेगा जो एक्चुअल में आपका मैं है, फिर कहीं जा करके सत्य की बात होगी, वो तो बहुत आगे की बात है। तो वहीं से शुरू करो जहां पर अभी आप हो। एक्चुअल में सुबह से रात तक कैसे एक्ट करते हो, क्या खुद को समझते हो, मैं, मेरा, मेरे, इसको क्वेश्चन करो ना।
बट ये क्वेश्चन करने के लिए बड़ा दम चाहिए। हमारे तो जो थॉट्स होते हैं, जो ओपिनियंस होते हैं, जो बिलीफ्स होते हैं, उसके लिए तो हम लड़ते रहते हैं सुबह से रात तक। सारी लड़ाइयों की जड़ ही यही है, मुझे ये सही लगता है, तुझे वो सही लगता है। कौन मैं? Is this thinker different from thought? और क्या थॉट आपका है? कहीं ना कहीं से किसी ने प्लांट किया है, तो उसमें मैं कहाँ है? तो ऐसे जब आप स्टेप बाय स्टेप चीजों को देखते हो, समझते हो, तो धीरे धीरे जो माइंड है वो क्लियर होता चला जाता है। मतलब इस पाथ पे चलने का मतलब क्या है? ये सत्य का पाथ है, यानी कि जो जैसा है उसको वैसा देख लेने का पाथ है, बस इतना सा ही है और कुछ नहीं है। इसकी वजह से क्या होता है? कुछ भी नहीं होता है। क्या मिलता है? कुछ भी नहीं मिलता है। तो जब तक आपके हाथ ऐसे हैं, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, स्पिरिचुअल पाथ पे चल करके ना मुझे अपनी लाइफ को और बढ़िया बनाना है, तो you don't deserve to be there on this path. You are not a real seeker. आपको सच नहीं जानना है, सच को भी यूज करना है। What if I say the truth is useless, you can not use it. जैसे स्पेस, इसको यूज करके दिखाओ, you can not use it, it's there, सब कुछ इसी में है। इस यूनिवर्स में जो भी कुछ है वो स्पेस में है, but can you use space? क्या आप उसको पकड़ सकते हो? क्या उससे कुछ क्रिएट कर सकते हो? क्या उससे कोई फायदा हो सकता है, कोई नुकसान हो सकता है? कुछ नहीं कर सकते हो, सिर्फ समझ सकते हो कि हाँ स्पेस है। और अगर एक स्टेप और आगे जाएं तो इतना समझ सकते हो कि मेरी बॉडी के अंदर की जो स्पेस है और बाहर जो स्पेस है वो अलग-अलग मैं समझ सकता हूं, लेकिन वो समझ गलत है। एक्चुअल में एक ही है, स्पेस मुझ में नहीं है, जो भी कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ है वो स्पेस में है।
सो who am आई की पाथ में हम कैसे चल सकते हैं? लाइक like, उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है?
उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? उसका स्टार्टिंग पॉइंट ये है कि जब आप सक्सेस की मीनिंगलेसनेस को देख लेते हो, फेलियर की नहीं। बहुत सारे लोग जो स्पिरिचुअल पाथ पे चलते हैं वो क्यों चलते हैं? इस दुनिया में बहुत कुछ करने की कोशिश करी, कुछ हुआ नहीं, अब क्या करें? गुरुजी के पास जाकर के बैठ जाओ, बड़ा अच्छा लगता है। अभी दो दिन पहले तक मैं एक फेलियर था, मैंने कुछ करने की कोशिश करी, मैं नहीं कर पाया, पूरी दुनिया कह रही थी कि ये बेवकूफ़ है, इसके बस का कुछ नहीं है। लेकिन अब मैं बेवकूफ़ नहीं हूं, तुम जानते हो उनको, अरे मैं उनका शिष्य हूं, मैं समझदार हूं, मैं स्पिरिचुअल हूं। दो दिन में ये पंटर स्पिरिचुअल हो गया है ना, कमाल ही हो रहा है। समझ गए। इस दुनिया में बड़ी कोशिश करी खुशी को ढूंढने की, नहीं मिली।
अब क्या करें, चलो किसी स्पिरिचुअल गुरु के पास में जाते हैं, वहाँ मिलेगी खुशी। वहाँ भी नहीं मिलने वाली। ये आलसी लोगों के लिए नहीं है बात, ये उन लोगों के लिए है जो इस दुनिया में जो भी करने लायक है वो सब कर रहे हैं या कर चुके हैं। झूठ का कहीं कोई नामो निशान है ही नहीं उनकी जिंदगी में। झूठ है भी तो ऊपर ऊपर लेवल पे किसी और से बोलने के लिए हो सकता है, अंदर तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इस दुनिया में आप सच नहीं बोल सकते। अगर सच बोला तो ये दुनिया सूली पे चढ़ा देगी। तो शुरुआत क्या है ये who am I question पूछने की, या एलिजिबिलिटी क्या है? When you see the meaninglessness of success, not theoretically but actually, मतलब समझे, देखो जो भी सक्सेस होती है, जिसको भी सक्सेस कहते हैं, पहले तो इसको क्रैक करना पड़ेगा कि ये सक्सेस होती क्या है। वो जो दुनिया को लगता है कि सक्सेस है या जो एक्चुअल में सक्सेस है। और जब एक्चुअल में सक्सेस मिल जाती है तो life is like heaven, but heaven को हेल बनने में टाइम नहीं लगता है। वंस you see that, तो आपकी उम्मीद टूट जाती है कि इस दुनिया में कुछ करके कुछ होने वाला है। हैविंग सेड that, आपकी जो नीड्स हैं वो खत्म नहीं होती है, अभी भी आपको एक कंफर्टेबल लाइफ तो चाहिए। तो अब ये जो परस्यूट है, pursuit of doing something in this world, pursuit of success, pursuit of happiness, इस सबसे आप फ्री हो गए। अब आपके अंदर स्पेस होती है कुछ ऐसे क्वेश्चंस के उठने की जो रेयरेस्ट ऑफ रेयर कुछ लोगों में उठते हैं। जैसे हर कोई आदमी साइंटिस्ट नहीं होता ना, तो ऐसे हर कोई स्पिरिचुअल नहीं होता है। ठप्पा लगा देने से कुछ नहीं होता है। रियल स्पिरिचुअल वो जिसके अंदर एक्चुअल में क्वेश्चन उठ जाए, who am आई। अब ये क्वेश्चन क्यों उठेगा सोचो, क्या किसी बेवकूफ इंसान के दिमाग में क्वेश्चन उठेगा, या कोई ऐसा इंसान जो बहुत ज्यादा समझदार है, जिसने समझदारी से इस दुनिया में जो करने लायक है वो करके देख लिया और उसको समझ आ गया कि जिसके पीछे पूरी दुनिया पागल है, उससे भी कुछ नहीं होता है। That is also not the answer. Then what is the answer? Is there something more to life? End क्या है इस सब का? डेथ। What is death? क्या ये क्वेश्चन कभी पूछते हैं हम? ये क्वेश्चन पूछने के लिए एक ऐसा माइंड होना चाहिए which is free from fear. Death तो ऐसा वर्ड है जिसको सुनकर के ही हम डरने लग जाते हैं। बस कॉन्सेप्ट्स में जीते हैं, उसमें बड़ा अच्छा लगता है। अच्छे कर्म करोगे अच्छे फल मिलेंगे, अगले जन्म में अच्छे घर में पैदा होगे। अच्छा, उससे क्या होगा? अच्छी लाइफ मिल जाएगी। अच्छा, जो लोग अच्छे घर में पैदा होते हैं उनकी लाइफ अच्छी होती है। एक्चुअल में जाकर के कभी देखा है? तो once you figure out this very basic question of existence of life, उसको आप सॉर्ट आउट कर लेते हो उस पजल को, तब फिर अगला स्टेप आता है जब नेचुरली आपके अंदर से कुछ ऐसे क्वेश्चंस उठने लग जाते हैं। जैसे आप मान लो बैठे हो कहीं पर, खाली हो, मान लो जो करना था वो कर चुके हो, पेट भरने के लिए जो काम करना था दिन में वो काम कर लिया, अब शाम को बैठे हो आराम से, आप आसमान की तरफ देख रहे हो और मान लो किसी ऐसी जगह पर हो जहाँ पर चाँद तारे दिखते हैं, वरना ऐसी बहुत सारी जगहें हैं जहाँ पर दिखते ही नहीं है, इतना पॉल्यूशन है। आजकल के तो मेरे को पता नहीं जो जनरेशन है उसको पता भी है तारे क्या होते हैं या सिर्फ किताबों में या फोटोज़ में ही देखा है, ऑनलाइन देखते होंगे, अच्छा this is what a star is, ऐसा आसमान जिसमें तारे चमक रहे हों। तो फिर ऐसी किसी जगह पर एक इंसान के अंदर ये क्वेश्चन उठना नेचुरल है कि यूनिवर्स क्या है, मैं क्या हूँ, लाइफ क्या है, डेथ क्या है, इस सब का मीनिंग क्या है, हेल्थ क्या है, इलनेस क्या है, अच्छे थॉट्स क्या है, बुरे थॉट्स क्या है, सक्सेस क्या है, फेलियर क्या है। Not how, you are always living in how. जो भी हाउ में जी रहा है वो एक कठपुतली के जैसा है जिसको कोई और नचा रहा है। The moment you ask this question, sir how to walk on the path of spirituality, मतलब क्या कि आपने अज्यूम कर लिया कि हाँ मेरे को कुछ ऐसा पता है जो आपको नहीं पता है। यहीं से गलती की शुरुआत हो गई। आपको कैसे पता कि मैं सच बोल रहा हूँ, झूठ बोल रहा हूँ? तो never ask this question how, always ask what. तब सामने वाले का समझ आएगा आपको कि वो कितने पानी में है। बट ये तो हम कभी पूछते ही नहीं है। हम तो हाउ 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 करते रहते हैं। जिसके पास जाते हैं how sir, how to calm your mind sir. अरे उस घोचू को देखो, उसका माइंड काम लगता है किसी एंगल से। एक क्यूट सा गोल मोल सा आदमी बैठा हुआ, उससे जाकर पूछ रहे सर अपनी हेल्थ कैसे ठीक करे। अरे भाई पहले देख तो लो किससे क्या पूछ रहे हो। बट इतनी अकल हमारे अंदर नहीं है। तो इस पाथ पर, जिसको स्पिरिचुअल पाथ बोलते हैं, रियल पाथ, इस पे इंपॉर्टेंस क्वेश्चनर की है, सीकर की है, गुरु की नहीं है। गुरु तो ये पूरा का पूरा यूनिवर्स है, ज्ञान तो भरा पड़ा है चारों तरफ, किताबों में, लोगों की बातों में, हर इंसान से आप सीख सकते हो अगर सीखना चाहो तो, जानवर से सीख सकते हो, इस यूनिवर्स के कण कण से सीख सकते हो। तो सब कुछ ही गुरु है उसके लिए जो सीखने को तैयार है, जो समझने को तैयार है, जो पूछने को तैयार है। कौन तैयार है? जिसके अंदर से एक्चुअल में ये क्वेश्चन उठ रहा है। ये नहीं कि मेरी बातें सुन करके यहाँ पे हाँ बात तो सही है, ये हुए my question पूछना तो बनता है। क्यों बनता है रे? समझे? ये क्वेश्चन नेचुरली आपके अंदर से उठ रहा है और आप इसको रोकने की कोशिश कर रहे हो। आप कह रहे हो छोड़ो ना, इस सब में क्या पड़ा है, अपने काम पे ध्यान देते हैं। लेकिन ये question it kinds of overpowers you, कि ये आपको पूरा चारों तरफ से घेर लेता है और आपकी पूरी लाइफ इसके आसपास घूमने लग जाती है। You are willing to give up everything whatever you have to get the answer of this question, not from someone else but from within. आप अपना सब कुछ दांव पे लगाने को, गंवाने को तैयार हो। ये उसके लिए है इसको सेशन को मैं यहाँ पे ख़त्म करता हूँ, एक मज़ेदार कहानी सुनाता हूँ। आप लोगों को ना कहानियों में बड़ा मज़ा आता है, ऐसी चीज़ों में बोर हो जाते हो। ये जो बातें अभी मैंने करी, ये कहानी है राजा जनक की। उनके पास में एक बहुत बड़े गुरु, उनके बेटे, वो आए ज्ञान लेने के लिए, पूछने के लिए सत्य क्या है। तो वो उनके पास में आए, उनके महल में अपनी जो छोटी सी गठरी लेकर के आए थे उसको बाहर रख दिया सेफली, वो जो ज्ञान लेने के लिए आए थे राजा जनक के पास में, और उनसे कुछ क्वेश्चंस कर रहे थे कि आत्मा क्या होती है, परमात्मा क्या होता है। तो राजा जनक उनसे बात कर रहे थे। इतनी देर में एक सिपाही भागता हुआ आया और आकर के उसने कहा कि महल में आग लग गई है। तो राजा जनक आराम से बैठे रहे। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, आप सबको पता है ना क्या करना है। कहते हैं हाँ जी, हम कर लेंगे। वो चले गए, वो अपना आग बुझाने में लग गए। राजा जनक अपनी वापस से बात करने में लग गए। लेकिन ये जो इंसान था जो इनके पास आया था, उसका ध्यान राजा जनक की बातों से हट गया। क्यों? क्योंकि उसकी गठरी बाहर पड़ी थी, उसमें उसका कुछ सामान था, कहीं वो जल ना जाए। तो राजा जनक ने कहा कि तुम मेरे पास में आए, मुझे अपने महल के जलने की परवाह नहीं है, लेकिन तुम्हें अपने गठरी की परवाह है। जिस दिन उसकी परवाह ना हो उस दिन मेरे पास आना। तुम एक बहुत बड़े भार के साथ में मेरे पास में आए हो, तुम्हारी छोटी सी गठरी का भार। तो जब आपके ऊपर कोई भार ना हो तभी क्वेश्चन पूछो, हु एम आई? और सिंसियरली पूछोगे तो एक नहीं हजार गुरु मिल जाएंगे। अगर आपने जेन्युइनली ये क्वेश्चन पूछा तो सही गुरु मिलेंगे।